आ जाइए दोस्तों, तो आपके लिए है एक बहुत ही अच्छी सी होम रेमेडी जिसका इस्तेमाल बालों को सिल्की, शाइन, घना, मुलायम और लंबा करने के लिए हम करने वाले हैं। बहुत इजी होम रेमेडी है। बालों को शाइन देने के लिए ना नेचुरल चीज़ों से अच्छा कुछ नहीं होता है। बाल इतने मुलायम हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन आपने इस्तेमाल करना है रेगुलरली और आके फीडबैक ज़रूर देना भाई, लाइक भी करना है वीडियो को। तो चलिए अब वीडियो को हम एंजॉय कर लेते हैं।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि एकदम अच्छे, चंगे, भले और हेल्दी होंगे। आज का वीडियो है, आपने डिमांड किया था कि दीदी बालों में क्या लगाया है आपने जो आपके बाल इतने हेल्दी और अच्छे हो गए हैं। तो आपके लिए है आज मेरी पिटारे से बहुत ही अच्छी सी एक होम रेमेडी। और ये मेकअप कैसे लगा मुझे ये भी बताइएगा, <laughs> मैंने सीखा है एक्चुअली मेकअप करना, तो अपने प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर दीजिएगा। ओके, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने इस तरह से चावल ले लेने हैं। चावल को अच्छे से पानी से धो के, तीन चार पानी से धो के उसको पंद्रह से बीस मिनट तक इसी तरह से कटोरे में आप रख दीजिए। उसके बाद आपने क्या करना है, उसको मिक्सी में पीसना है। चावल में इस तरह की प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो स्किन वाइटनिंग और लाइटनिंग के लिए इस्तेमाल होती हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप बालों में लगाएंगे तो आपके बाल भी सफ़ेद हो जाएंगे, कतई नहीं होता है। बालों में चावल का पानी अगर हम नियमित रूप से लगाते हैं तो हमारे बालों की ग्रोथ बढ़ती है, उससे बालों को नेचुरल तरीके से वो मॉइस्चर देता है। जो पानी आप गिराने वाले हैं उसको ना गिराते हुए एक डिब्बे में भर के रख लीजिए और रोज ऐसा सीरम उसका इस्तेमाल करें, आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। ओके, अब हम बात कर लेते हैं कि आपने ये बनाना कैसे है। इस तरह से आपने लेना है चावल, ठीक है, एक मुट्ठी चावल लिए हैं मैंने, और उसमें आपने मिक्सी के जार में ही आप डालेंगे इस तरह से ऐलोवेरा कट कर करके छोटे छोटे पीसेस में डालिए, और ग्रीन जो उसके ऊपर की लेयर है उसके साथ अगर आप डालेंगे तब भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, और अगर आप बीच का पार्ट डालना चाहते हैं वाइट कलर का, वो भी आपके लिए अच्छा है। लेकिन मैं सलाह देती हूँ कि पूरा ही डालें। ऐलोवेरा को अच्छे से धो लें। ऐलोवेरा का इस्तेमाल करने का सही तरीका जो है मैंने वीडियो बनाया है उस पर, I hope कि आपने वो वीडियो देखा हो।
मेरे बाल बहुत dry है तो मैं मलाई लूँगी। मलाई में हम डालेंगे थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर जो होता है वो बालों में कलर जो होता है आपके बालों का ओरिजिनल कलर जो होता है उसको लंबे समय तक बनाए रखता है, बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देता है। इस तरह की प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसमें। और जो मलाई होती है वो तो नेचुरल मॉइस्चर है ही। और मैं इस्तेमाल करूँगी एक चम्मच कोकोनट ऑयल। आप कोई भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा dry हैं और वेव्स बहुत ज़्यादा है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इतना मिक्स करेंगे कि ये छोटे-छोटे दाने कॉफ़ी के और मलाई के जो बन जाते हैं वो गोलियां नहीं होनी चाहिए। अच्छे से मिक्स कर लो, अब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है तो मैं क्या करूँगी, जो हमारा मिश्रण है जो हमने मिक्सी में पीसा है, चावल और अपना ऐलोवेरा, ये दोनों को मैं अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग लूँगी, क्योंकि मुझे ऐसे लग रहा है कि वो जो मिश्रण है थोड़ा ज़्यादा हो गया है। तो मैं बचा हुआ जो मिश्रण होगा उसको मैं फ्रिज में स्टोर करके रख लूँगी और दो चार दिन बाद हम फिर से लगा लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप फ्रिज में सेव करके रख सकते हैं उसको, वो अच्छा तीन चार दिन तो आराम से चलता है। तो ये थोड़ा सा ही बचा है। अब हम क्या करेंगे, ये जो मलाई, कोकोनट ऑयल और कॉफ़ी जो हमने मिलाया है इसको इसमें मिला लेंगे और अच्छे से फिर से मिक्स कर लेते हैं एक बार फिर से।
उससे पहले मैं बता दूं, आप इसमें दो से चार ड्रॉप ग्लिसरीन या हनी का जरूर मिक्स करें। ये आपके बालों को बहुत घना भी करता है और साथ ही साथ काला भी बनाए रखता है। बालों को काला करने के लिए एक natural home remedy मैंने आपको बताई है ऑलरेडी, आई होप कि आपने देखी होगी। एक वीडियो और मैंने बनाया है, जल्दी ही वो वीडियो भी आ जाएगा, वो भी आप जरूर देखें, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और नोटिफिकेशन का बटन नहीं प्रेस किया है तो वो लोग फटाफट से कर लें, क्योंकि वीडियो ऑन डिमांड है और फटाफट से बन रहे हैं। तो उसके बाद आपने इस तरह से अपने बालों में अच्छे से इसको लगा लेना है और इसको आपने जड़ों से नहीं लगाना है, क्योंकि स्ट्रेट मतलब बालों को शाइनी, घना, लंबा और स्ट्रेट करने के लिए हम बना रहे हैं। रूसी है जिनके बालों में, उनके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, डैंड्रफ के लिए ये होम रेमेडी नहीं है।
तो ये मिक्स हो गया है अच्छे से, अच्छे से मिला लो, सब हो जाए तो अभी हम चलिए लगा के देखते हैं बालों में। बाल मेरे बहुत ही ज़्यादा गंदे हो गए हैं, आप देख पा रहे हैं, शायद इनको मॉइस्चर नहीं मिला है। वैसे भी बहुत समय से मैंने कोई पैक नहीं लगाया था, इसलिए ये आपको ऐसा लग रहा है बड़े dry dry हो गए हैं। तो चलो अब बातें हो गई है बहुत, अब फटाफट से लगा लेते हैं। आपने रूखे सूखे बाल भी देख लिए हैं, आपने अच्छे अच्छे बाल भी देख लिए हैं। अब आप असर देखिए, असर तो होता है। चलिए देखिए, लगाने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि छोटे-छोटे सेक्शन लेके आप बालों को लगाएं, एक एक लट लट निकाल के लगाओ।
चलिए शुरू करते हैं।
और ये आपने अपने जड़ों में नहीं लगाना है, जैसे कंडीशनर का इस्तेमाल करते हैं आपने वैसे ही करना है, जड़ों पे नहीं रब करना है, क्योंकि ये डैंड्रफ की होम रेमेडी नहीं है, ये बालों को सिल्की, मुलायम और घना बनाने की है, सीधा करने की है, शाइनी बनाने की है। तो आपने इस तरह से लगा लेना है इसको। अब इसको कम से कम 40 मिनट तक रहने दीजिए और गुनगुने पानी से आपने धो लेना है।
अब आपको मैं बताती हूँ तीन बहुत ही अच्छी सी टिप्स अगर आप बालों को स्ट्रेट और शाइनी बनाना चाहते हैं। उसके लिए रात को कभी भी अपने बालों को टाइट बांध के आप ना सोएं।
जब भी आपके बाल गीले हो आप बालों में कॉम ना करें, उससे क्या होता है आपके बाल एकदम खिंचते हैं और जब वो छूटते हैं तो दोबारा से वेव बन जाते हैं। अब जिन लोगों के नेचुरली कर्ल ज़्यादा है, कर्ली हेयर्स हैं उनके, उनका तो एकदम से असर नहीं होगा, लेकिन ये जो तरीका है ये बहुत ईजी है, आसानी से आप घर पे बना सकते हैं। इसको मॉडिफाई करने के तरीके मैंने बता दिए हैं। रूसी के लिए मैं फिर से बता रही हूँ, फिर से मैं वीडियो बनाने वाली हूँ। आप वीडियो को फटाफट से लाइक करो और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट से कर लीजिए और साथ ही साथ मुझे प्यारे से कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें ताकि आप कोई भी वीडियो मेरा मिस ना करें। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है वो फटाफट से कर लीजिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट सुझाव मुझे देते रहें ताकि मुझे भी लाभ मिले कि किस तरह की वीडियो आपको पसंद आते हैं, ताकि आप व्यूज़ भी अच्छा दें। और फिर चलिए मिलते हैं अपन अगली ऐसी ही धांसू होम रेमेडी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए और ध्यान रखिए अपना। Bye bye.